नमस्कार दोस्तों, welcome to dseducation। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dseducation में। मैं हूं दिनेश साहू और दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं mpgk का या फिर मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन का। तो दोस्तों हमारे mpgk की इस सीरीज़ में आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे मध्य प्रदेश के वनों के बारे में या फिर मध्य प्रदेश के जो Forest हैं, जंगल हैं, ठीक है, उनके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं जो हमारा मध्य प्रदेश है, ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य जो है वो वनों की दृष्टि से काफ़ी संपन्न है, ठीक है। यदि हम बात करें ओवरऑल पूरे हमारे इंडिया की, ठीक है, तो उसमें जो राज्यों की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो वनाच्छादन या फिर Forest कवर है वो मध्य प्रदेश के पास ही है, ठीक है। सबसे ज़्यादा वनों की बात करें तो मध्य प्रदेश में ही है, ठीक है। तो इसी के संबंध में दोस्तों <clears throat> 2019 की यदि हम रिपोर्ट के बात करें, ठीक है, 2019 की कौन सी रिपोर्ट, वन रिपोर्ट, एकदम लेटेस्ट रिपोर्ट है ये, ठीक है। 2019 की वन रिपोर्ट की यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश के <clears throat> सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर, ठीक है, Forest कवर है या फिर इतना एरिया वनाच्छादित है, वनाच्छादित, ठीक है। तो सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी <clears throat> वर्ग किलोमीटर जो मध्य प्रदेश का एरिया है, ठीक है, वो वनों से आच्छादित है या फिर Forest कवर है, ठीक है। ये 2019 की वन रिपोर्ट है, ठीक है। अब एक बात मैं आपको बता दूं कि जो वन रिपोर्ट है आखिर ये लागू कौन करता है, ठीक है, इसे जारी कौन करता है, कितने वर्षों में ये जारी होती है, ठीक है। अब यदि ये आंकड़ा जो आप देख रहे हैं सतहत्तर चार सौ बयासी, ठीक है, आप यदि mpgk की बुक पढ़ेंगे तो कहीं आपको कुछ और मिलेगा, कहीं 2011 की रिपोर्ट मिलेगी, कहीं 17 की मिलेगी, ठीक है, कहीं 13 की मिलेगी, तो आप कंफ्यूज नहीं होना, ये एकदम लेटेस्ट आंकड़ा है, है ना। अब हम थोड़ी वन रिपोर्ट की बात कर लें, ठीक है। तो जो वन रिपोर्ट दोस्तों <clears throat> जारी करता है वो कौन करता है, भारत का जो वन मंत्रालय है ना, वन एवं पर्यावरण मंत्रालय है, वन एवं पर्यावरण मंत्रालय, ठीक है। तो वन रिपोर्ट को वन एवं पर्यावरण मंत्रालय जो कि भारत सरकार है का है, ये इसे जारी करता है प्रत्येक दो वर्ष में, है ना, प्रत्येक दो वर्ष में ये रिपोर्ट जारी की जाती है, ठीक है। अब ये रिपोर्ट जारी कब से हो रही, तो 1987 से, 1987 में सबसे सर्वप्रथम की गई थी, 1987 में सर्वप्रथम की गई थी, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक दो वर्ष में ये रिपोर्ट जारी की जाती है। यदि हम बात करें 2019 की जो रिपोर्ट है तो ये कौन सी रिपोर्ट है, सोलहवीं रिपोर्ट है, है ना, सोलहवें नंबर की रिपोर्ट है ये 2019 की रिपोर्ट, ठीक है। इसके अलावा ये इसको जारी करता है। अब इस रिपोर्ट को बनाता कौन है, ये बात आ गई है ना, तो इसको बनाता कौन है दोस्तों, तो इसको बनाता है जो कि देहरादून में वन सर्वेक्षण संस्थान है ना, <clears throat> वन सर्वेक्षण संस्थान, ठीक है, कहाँ पर है? देहरादून, ठीक है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि वन सर्वेक्षण संस्थान कहाँ है, तो देहरादून में। तो वन सर्वेक्षण संस्थान द्वारा इस रिपोर्ट को बनाया जाता है या फिर तैयार किया जाता है। बात क्लियर हो गई है। जो वन रिपोर्ट है प्रत्येक दो वर्ष में जारी की जाती है भारत सरकार के द्वारा, उसको तैयार कौन करता है? वन सर्वेक्षण संस्थान, जिसका हेड ऑफिस कहाँ है या फिर जहाँ पर देहरादून में है, ठीक है। और इसे <clears throat> जो इसको तैयार करता है, इसने इसको तैयार करके भेजा भारत सरकार के पास, तो भारत सरकार का जो वन एवं पर्यावरण मंत्रालय है इसको जारी करता है, ठीक है। <clears throat> अब एक बात और, जो वन सर्वेक्षण संस्थान इस रिपोर्ट को तैयार करता है, ठीक है, तो इसके आंकड़े कहाँ से उठाता है? तो एक उपग्रह है दोस्तों, उपग्रह, <clears throat> ठीक है, रिसोर्स सेट, रिसोर्स सेट नाम का एक उपग्रह है, ठीक है। तो इसके आंकड़ों के द्वारा ही, इसके जो संवेदी आंकड़े होते हैं, ठीक है, <clears throat> ठीक है, इसके द्वारा ही ये रिपोर्ट जारी करता है, ठीक है। तो रिसोर्स सेट उपग्रह की मदद से वन सर्वेक्षण संस्थान, ठीक है, इसकी मदद से ये आंकड़े लेता है और फिर इन आंकड़ों को वन एवं पर्यावरण मंत्रालय जारी कर दे। तो बात क्लियर हो गई होगी वन रिपोर्ट किस प्रकार से जारी की जाती है। मैंने क्या क्या बता दिया, उन्नीस सौ सतासी से ये रिपोर्ट जारी की जा रही है, प्रत्येक दो वर्ष में की जाती है। अभी लेटेस्ट दो हज़ार उन्नीस में जारी की गई थी, ठीक है। कब की गई थी ये जारी? तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है। डेट लिख लीजिए, तीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ये जारी की गई थी। अब कब की जाएगी? दो हज़ार इक्कीस इसी साल की जाएगी, परंतु अभी की नहीं गई है, ठीक है। <clears throat> तो इतनी बातें आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो हम बात कर रहे थे मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश का सतहत्तर हज़ार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर का एरिया है जो वनों से आच्छादित है, ठीक है। ये मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल का कितना परसेंट है दोस्तों? ये है लगभग पच्चीस दशमलव, एग्जैक्ट मैं आपको बताऊं तो एक चार परसेंट, ठीक है। ये मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल का ये जो आंकड़ा है पच्चीस दशमलव एक चार परसेंट है। इसके अलावा दोस्तों आपको एक और आंकड़ा अक्सर सुनने को मिलता होगा, है ना, वो आंकड़ा क्या है? चौरानवे हज़ार छः सौ नवासी पॉइंट थ्री एट वर्ग किलोमीटर, ठीक है, चौरानवे हज़ार तीन सौ नवासी पॉइंट थ्री एट वर्ग किलोमीटर। <clears throat> आप जब भी बुक पढ़ते होंगे mpgk की, तो कहीं आपको इस प्रकार का एक आंकड़ा मिलता होगा और कहीं आपको इस प्रकार का एक आंकड़ा मिलता है। ये दोनों आंकड़े मिलते हैं और बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि दो आंकड़े कैसे हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो डाटा है दोस्तों या फिर आंकड़ा, ये मध्य प्रदेश सरकार का है, <clears throat> ठीक है। तो मध्य प्रदेश सरकार का ये आंकड़ा है कि मध्य प्रदेश सरकार ये कहती है कि हमारे चौरानवे हज़ार छः सौ नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में वन है या फिर वनाच्छादित है, ठीक है, या फिर फॉरेस्ट कवर है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश सरकार का ये आंकड़ा है चौरानवे हज़ार छः सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल का कितना है? लगभग तीस दशमलव सात दो परसेंट, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है, दोनों आंकड़े आपको दिमाग में रखना है। अब देखिए आप mpgk की बुक मिलेंगे तो कहीं ये आंकड़ा आपको 2017 का मिलेगा, कहीं 2011 का मिलेगा, कहीं 2013 का मिलेगा, तो ऊपर नीचे होगा, अप्रॉक्स इतना ही रहता है, थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। लेकिन ये एकदम लेटेस्ट आंकड़ा है अभी का 2019 का। तो ये दोनों आंकड़े आपको याद रख लेने हैं, सतहत्तर चार सौ बयासी और चौरानवे हज़ार छः सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो ये तो हो गई Forest कवर मध्यप्रदेश का कितना है। <clears throat> अब हम जिले की बात कर रहे हैं तो मध्यप्रदेश के कौन से जिलों में कितना एरिया कवर करता है, ठीक है। तो जिला की बात कर लेते हैं मध्यप्रदेश के लिए। सबसे ज़्यादा Forest कवर यदि हम बात करें किस जिले में, तो बालाघाट जिला है, जो बालाघाट जिला, बालाघाट में दोस्तों बालाघाट जिला सबसे ज़्यादा वनाच्छादित है या फिर सबसे ज़्यादा Forest कवर बालाघाट जिले में है। कितना है मैं एग्जैक्ट आपको आंकड़ा बता देता हूँ, ठीक है, आपको याद पता होना चाहिए, फोर नाइन थ्री टू वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो बालाघाट जिले का उनचास सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर एरिया एरिया में वन है, ठीक है। इसके अलावा यदि हम न्यूनतम की बात करें, ये सर्वाधिक है, ठीक है, ये क्या है, सर्वाधिक है, ठीक है। न्यूनतम की यदि हम बात करें तो उज्जैन, ठीक है, उज्जैन जिले में न्यूनतम Forest कवर है कितना, छत्तीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सबसे ज़्यादा वन किस जिले में है, तो बालाघाट में, सबसे कम कहाँ है, तो उज्जैन में। ये 2019 का आंकड़ा है दोस्तों, है ना, एकदम लेटेस्ट आंकड़ा है, 2019 की रिपोर्ट के अनुसार है। इसके अलावा हम परसेंटेज की बात कर लेते हैं कि परसेंटेज में सबसे ज़्यादा कहाँ पर वन है, तो परसेंटेज में भी बालाघाट में सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाइज भी देखा जाए तो Forest कवर है या फिर वन है, ठीक है। तो कितना परसेंट है, लगभग तिरपन दशमलव चार चार परसेंट, मतलब उस जिले के क्षेत्रफल का तिरपन दशमलव चार चार परसेंट एरिया जो है वो Forest कवर है बालाघाट में, ठीक है। इसके अलावा न्यूनतम की बात करें तो वो भी उज्जैन में जीरो पॉइंट फाइव नाइन परसेंट, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, एक बार मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ। देखिए हम 2019 की रिपोर्ट के अनुसार जो मध्यप्रदेश के जिले हैं उसमें किसमें सबसे ज़्यादा वन है या फिर किसमें सबसे ज़्यादा सबसे कम वन है, ठीक है। परसेंटेज वाइज किस जिले में सबसे ज़्यादा वन है या फिर परसेंटेज वाइज किसमें सबसे कम वन है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो बालाघाट जिले में, ठीक है, एरिया यदि उस जिले का एरिया देखें तो उस जिले के एरिया में कितने एरिया में वन है, ठीक है, तो उसकी बात कर रहे हैं। तो बालाघाट जिले के उनचास सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में वन है, ठीक है। इसके अलावा सबसे कम की बात करें तो उज्जैन में मात्र छत्तीस वर्ग किलोमीटर में वन है, ठीक है। परसेंटेज की बात करें तो उसमें भी बालाघाट है, तिरपन दशमलव चार चार परसेंट सबसे ज़्यादा है, और न्यूनतम की बात करें तो उसमें भी उज्जैन है जीरो पॉइंट फाइव नाइन परसेंट। तो ये तो हो गई दोस्तों वन रिपोर्ट 2019 की। इसके अनुसार मध्यप्रदेश के कितने क्षेत्रफल में Forest कवर है, जिलों में किसमें सबसे ज़्यादा है, तो ये तमाम बातें हो गई है ना। अब हम चलते हैं आगे। <clears throat> अब दोस्तों हम वनों का वर्गीकरण देख लेते हैं, जो मध्य प्रदेश के वन हैं इनका वर्गीकरण देख लेते हैं कितने आधार पर हम कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों इनका जो वर्गीकरण है हम प्रशासनिक आधार पर कर सकते हैं, ठीक है, प्रशासनिक आधार पर, ठीक है। प्रशासनिक आधार पर तीन प्रकार से इनका वर्गीकरण कर सकते हैं, तीन प्रकार के कौन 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 से वन है प्रशासनिक आधार पर। तो पहले तो हो जाएंगे आरक्षित वन, आरक्षित वन, ठीक है। दूसरे हो जाएंगे संरक्षित वन, संरक्षित वन, ठीक है। और तीसरे हो जाएंगे अवर्गीकृत वन, ठीक है, अवर्गीकृत वन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आरक्षित को बोलते हैं रिजर्व, रिजर्व्ड वन, ठीक है। संरक्षित को बोलते हैं प्रोटेक्टेड वन, और अवर्गीकृत को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, तो अनक्लासिफाइड Forest, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा इंग्लिश में भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये प्रशासनिक आधार हो गया पहला इसका वर्गीकरण, ठीक है। दूसरे की यदि हम बात करें तो दूसरे हो सकते हैं जलवायु के आधार पर, जलवायु के आधार पर। तो इसमें हो जाएंगे दोस्तों उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, पर्णपाती वन, ये पहला टाइप हो गया जलवायु के आधार पर यदि हम क्लासिफिकेशन करें, ठीक है। दूसरा हो जाएगा उष्णकटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, अर्ध पर्णपाती वन, ठीक है। और तीसरा हो जाएगा दोस्तों शुष्क पर्णपाती वन, है ना, उष्णकटिबंधीय शुष्क, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, शुष्क पर्णपाती वन, ठीक है। देखिए जो हमारा मध्य प्रदेश है यहाँ पर उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय मतलब जो हमारी कर्क रेखा है और मकर रेखा है, ठीक है, इसके बीच वाला जो क्षेत्र होता है वो लगभग उष्णकटिबंधीय होता है। यहाँ पे दिन में कभी ना कभी सूरज साल भर में कभी ना कभी 90 डिग्री सीधे चमकता है, ठीक है। तो उस क्षेत्र को क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। तो इस एरिया में हमारा आपको पता होगा भारत कर, जो कर्क रेखा है भारत के बीच से गुजरती है और मध्य प्रदेश के भी लगभग सेंटर से गुजरती है, ठीक है। तो इसके आसपास वाले क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में भी उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं और इसके अंतर्गत भी तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन और उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। अभी इन, इनको हम डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ये हो गए प्रशासनिक आधार पर और जलवायु के आधार पर, ठीक है। तीसरी कैटेगरी है दोस्तों प्रजाति के आधार पर, है ना, प्रजाति, प्रजाति के आधार पर आप ऐसे लिख लीजिए, प्रजाति के आधार पर, ठीक है। तीसरा क्लासिफिकेशन है इसका। तो पहला हो जाएगी प्रजाति जो मुख्य है वो है साल, ठीक है, दूसरी हो जाएगी सागौन, और तीसरे में हो जाएगी अन्य, है ना, या फिर मिश्रित, तीसरी हो जाएगी मिश्रित प्रजाति, ठीक है। मध्य प्रदेश में हम देखेंगे तो सबसे ज़्यादा साल के वन पाए जाते हैं, फिर सागौन पाए जाते हैं, इसके अलावा मिश्रित भी हम देखेंगे। तो ये तीन कैटेगरी प्रजाति के आधार पर हम इनको क्लासिफिकेशन इसका कर सकते हैं, ठीक है। अगली जो इसकी कैटेगरी है दोस्तों वो है प्रादेशिक आधार पर, ठीक है, प्रादेशिक आधार पर, प्रादेशिक आधार पर मतलब मध्य प्रदेश का जो प्रदेश है मध्य प्रदेश के, ठीक है, तो किस, तो ये सारे दोस्तों आपको एक बात याद रखना, तीन तीन टाइप है सारों के, ठीक है, प्रशासनिक आधार पर हो, चाहे जलवायु के आधार पर हो, चाहे प्रजाति के आधार पर हो, चाहे प्रादेशिक आधार पर हो। तो प्रादेशिक आधार पर भी तीन टाइप हैं। विंध्य कैमूर श्रेणी है एक, विंध्य कैमूर श्रेणी है, ठीक है। दूसरी है सतपुड़ा मैकाल श्रेणी, मैकाल श्रेणी, और एक है मुरैना शिवपुरी पठार श्रेणी, मुरैना शिवपुरी पठार श्रेणी, ठीक है। तो इसके भी तीन टाइप हो गए। तो जो मध्य प्रदेश के वनों का वर्गीकरण किया गया है वो आप कोई भी किसी भी आधार पर देख लीजिए, चाहे वो प्रशासनिक आधार हो, चाहे जलवायु के अकॉर्डिंग हो, चाहे प्रजाति के अकॉर्डिंग हो, चाहे प्रदेश के आधार हो, हर प्रकार में तीन तीन प्रकार के से डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो एक एक करके हम इनको कवर करेंगे। पहले हम प्रशासनिक आधार पर देख लेते हैं ना दोस्तों। तो इनको मैं लिखे लिखे रहने देता हूँ, ठीक है, और नीचे हम यहाँ पे समझते जाते हैं, ठीक है। तो पहला है आरक्षित वन। आरक्षित वन क्या होते हैं? तो देखिए दोस्तों, जो आरक्षित वन होते हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में सबसे पहले हम देख लेते हैं कितना परसेंट एरिया है इसका, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में आरक्षित वनों का, ठीक है, आरक्षित वन यहाँ लिख देता हूँ मैं, ठीक है। मध्य प्रदेश में आरक्षित वन का यदि हम एरिया देखें दोस्तों तो लगभग पैंसठ दशमलव चार परसेंट एरिया कवर करता है आरक्षित वन, ठीक है। यदि ये परसेंटेज हो गया, यदि एरिया की बात करें हम तो इकसठ आठ सौ छियासी वर्ग किलोमीटर, ठीक है, इकसठ आठ सौ छियासी वर्ग किलोमीटर एरिया में आरक्षित वन मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। अब आरक्षित वन होते क्या, तो आरक्षित वन में दोस्तों जो प्रशासन होती है, ठीक है, उसका प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है, जो गवर्नमेंट होती है उसका पूर्णतः नियंत्रण होता है। यहाँ पर आप कटाई नहीं कर सकते, ठीक है, कटाई नहीं कर सकते, पशुओं को चरा नहीं सकते, ठीक है, पशु चारण नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी स्ट्रिक्ट होता है जो आरक्षित वन होते हैं, यहाँ पे गवर्नमेंट काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है, प्रशासन काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है। यहाँ पे आप पशु को चरा नहीं सकते, कटाई नहीं कर सकते, ठीक है, लकड़ी नहीं बीन सकते, तो कुछ नहीं कर सकते, काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है। यदि आप नियमों का उल्लंघन करते हैं तो इसमें कठोर दंड का भी प्रावधान है। तो ये होते हैं आरक्षित वन, ठीक है। दूसरे क्या है, संरक्षित वन।
संरक्षित वन, ठीक है। इसके यदि हम परसेंटेज की बात करें तो इसमें लगभग बत्तीस दशमलव आठ परसेंट, ठीक है, बत्तीस दशमलव आठ परसेंट एरिया है संरक्षित वनों का। यदि हम एरिया की बात करें तो इकतीस जीरो नाइन्टी एट वर्ग किलोमीटर इतने क्षेत्रफल पर संरक्षित वन पाए जाते हैं, ठीक है। आरक्षित कितना है? आरक्षित सबसे सबसे ज़्यादा है, ठीक है, इकसठ हज़ार आठ सौ छियासी, और संरक्षित कितने हैं? इकतीस हज़ार अंठानवे वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो ये इसका आंकड़ा। अब संरक्षित वन क्या होता है? संरक्षित वन भी दोस्तों यहाँ पर भी प्रशासन का प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है, ठीक है, परंतु यहाँ पर थोड़ा इससे आप लचीला व्यवहार होता है, ठीक है। यदि आप परमिशन लेते हैं गवर्नमेंट से तो यहाँ पे आप पशुचारण कर सकते हैं, ठीक है, कटाई कर सकते हैं परमिशन के अनुसार। परंतु यहाँ पर भी यदि आप बिना परमिशन के कुछ कटाई वगैरह करते हैं तो यहाँ पर भी कठोर दंड का प्रावधान होता है, ठीक है। और तीसरे होते हैं अवर्गीकृत वन, अवर्गीकृत वन, ठीक है, तीसरे नंबर के। तो अवर्गीकृत वन क्या होते हैं? जिनका अभी तक वर्गीकरण ही नहीं किया गया है, वो ना आरक्षित है ना संरक्षण है। तो यहाँ पर आप कटाई भी कर सकते हैं, पशुचारण भी कर सकते हैं, सब कर सकते हैं, यहाँ पर गवर्नमेंट का कोई ऐसा नियंत्रण नहीं होता है, ठीक है। तो इसका एरिया देखें तो सत्रह सौ पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर ये वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में, और एक दशमलव आठ परसेंट एरिया कवर करता है। तो बात क्लियर हो गई। एक बार मैं रिवाइज कर देता हूँ। देखिए, हमने वनों का वर्गीकरण किया चार प्रकार से, ठीक है। तो पहला जो हमने प्रशासनिक आधार पर किया था, प्रशासनिक मतलब कि प्रशासन का किस प्रकार से वहाँ पर नियंत्रण है ना, प्रशासन किस प्रकार से वहाँ पर नियंत्रित कर रही है। तो आरक्षित, संरक्षित और अवर्गीकृत। सबसे पहले आरक्षित। सबसे ज़्यादा यदि हम बात करें आरक्षित या फिर रिजर्व्ड Forest है ना, तो सबसे ज़्यादा यही परसेंटेज है, लगभग पैंसठ परसेंट आपको याद रखना है, ठीक है। इकसठ हज़ार आठ सौ छियासी, ये आप याद भी नहीं रखेंगे तो चल जाएगा, लेकिन ये परसेंटेज आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर गवर्नमेंट काफ़ी स्ट्रिक्ट होती है, कटाई नहीं कर सकते, चराई नहीं कर सकते, ठीक है। दूसरे हैं संरक्षित, ठीक है, बत्तीस दशमलव आठ परसेंट लगभग भाग पर, ठीक है। एरिया भी आपको याद रखना है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर थोड़ा आप यदि परमिशन ले लें गवर्नमेंट से तो यहाँ पर कटाई चराई की जा सकती है, ठीक है। तीसरा है अवर्गीकृत वन, यहाँ पर आप कटाई भी कर सकते हैं, चराई भी कर सकते हैं, जो चाहे कर सकते हैं, इनका वर्गीकरण नहीं हुआ है। तो ये हमारी प्रशासनिक आधार पर जो थे ये बात कंप्लीट हो गई है ना। आगे हम चलते हैं, ठीक है, आगे हम चलते हैं दोस्तों उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन और शुष्क पर्णपाती वन, ये क्या होते हैं इनको भी हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं ना। तो अगला डिवीजन था दोस्तों हमारा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, है ना, मतलब जलवायु के आधार पर हमने डिवीजन किया था। उष्ण, जो हमने, मैंने आपको बताया कि मध्य प्रदेश में उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, ठीक है, चूँकि कर्क रेखा के समीप है, ठीक है, तो जलवायु के आधार पर इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो एक एक करके हम इनको समझते हैं। तो <clears throat> पहले देखते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे वर्षा की कितनी, इस प्रकार के वनों में वर्षा की कितनी आवश्यकता होती है ना, तो वर्षा की यदि हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर लगभग 50 से लेकर के 100 सेंटीमीटर, 50 से लेकर के 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है इस प्रकार के वनों में, ठीक है। इसके अलावा जो ये वन होते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, है ना, पर्णपाती आप नाम से ही समझ रहे हैं, मतलब पत्तों को गिरा देते हैं ये, ठीक है। तो जब वसंत ऋतु आती है, है ना, वसंत ऋतु मतलब आप समझ रहे होंगे गर्मी का, जब ठंड खत्म होती है उसके बाद वसंत ऋतु रखती है, ठीक है, गर्मी थोड़ी नमी आती है मौसम में, गर्मी बढ़ती है, तो पानी की कमी के चलते जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन होते हैं ये अपने बसंत ऋतु में पत्ते गिरा देते हैं, है ना, पत्ते क्या करते हैं, गिरा देते हैं, ठीक है। किसके कारण? पानी की कमी के कारण, पानी की कमी के कारण ये अपने पत्ते गिरा देते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में वर्षा की आवश्यकता होती है पचास से सौ सेंटीमीटर की, ठीक है। इसके अलावा वसंत ऋतु के आगमन पर, ठीक है, ये जो वन होते हैं, ठीक है, अपने पत्तों को गिरा देते हैं पानी की कमी के कारण, ठीक है। अब इसके अंतर्गत कौन-कौन से वन पाए जाते हैं, ठीक है, तो सागौन जो कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, शीशम, ठीक है, और मैं आपको बता देता हूँ नीम, पीपल, नीम, पीपल आदि। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने मैंने आप याद रख लीजिए एक आइडिया के लिए, है ना, कि कौन-कौन से इसके अंतर्गत वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको एक पॉइंट और याद रखना, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा यही वाले वन पाए जाते हैं, ठीक है। इन तीनों में से लगभग कितना पैंसठ दशमलव तीन पाँच परसेंट जो है वन, उसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, पैंसठ दशमलव तीन पाँच परसेंट, है ना। ये आपको आंकड़ा याद रखना है, ठीक है, सबसे ज़्यादा यही पाए जाते हैं। कभी एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है कि सबसे ज़्यादा कौन से पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, अर्ध पर्णपाती या शुष्क पर्णपाती, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है, है ना। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। इसके अलावा कौन कौन से जिलों में पाए जाते हैं, तो बैतूल, छिंदवाड़ा, ठीक है, होशंगाबाद, बालाघाट, ठीक है, डिंडोरी मंडला, डिंडोरी मंडला, सागर, ठीक है। तो इतने क्षेत्र में, ठीक है, और भी कुछ क्षेत्र हो सकते हैं, बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, बालाघाट, डिंडोरी, सागर, मंडला, ठीक है, इतने एरिया में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है, पचास से सौ सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है, ठीक है। शीशम, सा शीशम, नीम, पीपल, सागौन, ये सारे वृक्ष इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। अगले वन जो है दोस्तों वो हैं उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, बस इसमें आपको वर्षा वगैरह याद रखनी है, कुछ खासियत है वो याद आपको रखनी है, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है कि जिले आपको प्रॉपर याद हों या फिर पेड़ कौन कौन से होते हैं वो प्रॉपर आपको याद हो, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। दूसरे हैं उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, है ना, अर्ध पर्णपाती वन, ठीक है। इसमें वर्षा की आवश्यकता कितनी हो तो 100 से 150 सेंटीमीटर, ठीक है, 100 से 150 सेंटीमीटर। उसमें हमने कितनी देखी थी, उसमें हमने देखी थी 50 से 100 सेंटीमीटर, है ना, इसमें है 100 से 150 सेंटीमीटर। अब देखिए इसमें अर्धपर्णपाती, अर्धपर्णपाती मतलब इसमें इस प्रकार के जो वन होते हैं उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, इन जंगलों में आधे से अधिक पेड़, ठीक है, अपनी आधी पत्तियां लगभग गिरा देते हैं, ठीक है, जो वसंत ऋतु के आगमन पर अपनी आधे से अधिक पत्तियां गिरा देते हैं, इसलिए इन्हें अर्धपर्णपाती वन बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो ये भी बालाघाट, मंडला, बालाघाट, मंडला, सागर, डिंडोरी, है ना, अनूपपुर, शहडोल, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, सिंगरौली, सीधी, ठीक है, सीधी लिख लीजिए, सिंगरौली, ठीक है, इस इस एरिया में अर्धपर्णपाती वन पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। इसमें भी वही सब आ जाएगा, साल, सागौन, महुआ, नीम, पीपल, शीशम, है ना, लिख देता हूँ यहाँ मैं, साल, सागौन, शीशम, ठीक है, आम, महुआ आदि वृक्ष इसके अंतर्गत आ जाते हैं अर्धपर्णपाती। बस आपको इसमें क्या याद रखना है, बारिश आप याद रख लीजिए कितने वर्षा की आवश्यकता है, ठीक है, कहाँ कहाँ पर हो रहा है। तो देखिए एक स्थान पर दोनों प्रकार के वृक्ष या फिर वन पाए जाते हैं, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आपको वन याद रखना है, इसकी खासियत क्या है, जैसे वो पूरे पत्ते गिरा देते हैं या आधे पत्ते गिरा देते हैं, आधे से अधिक जो वन होते हैं, पौधे पेड़ होते हैं, वो अपने पत्ते गिरा देते हैं, ठीक है। तो ये कुछ कुछ पॉइंट आपको याद रखना है। और सबसे ज़्यादा कौन से पाए जाते हैं, तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, है ना, ये सेकंड नंबर पर पाए जाते हैं। इसके अलावा तीसरे हैं शुष्क पर्णपाती वन, ठीक है। इसमें कितनी <clears throat> वर्षा की आवश्यकता होती है, तो 25 से लेकर के 75 सेंटीमीटर, ठीक है। शुष्क पर्णपाती वन में 25 से लेकर के 75 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब देखिए इसमें ये हमारे कहाँ पाए जाते हैं, तो पश्चिमी मध्य प्रदेश में, है ना, पश्चिमी मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। और इसमें इसके अंतर्गत कटीले वन पाए जाते हैं, कटीले वृक्ष। देखिए चूंकि यहाँ पे वर्षा कम हो रही है तो कटीले वृक्ष पाए जाएंगे, जैसे खैर, बबूल, है ना, पलाश, इस प्रकार के वन पाए जाएंगे यहाँ पर, ठीक है।
ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है कि शुष्क पर्णपाती वन हमारे पश्चिमी मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, अली अलीराजपुर हो गया, झाबू हो गया, ठीक है, खरगोन हो गया, और कुछ हमारे ऊपर भी पाए जाएंगे मध्य भारत के पठार में, ठीक है, मुरैना, शिवपुरी, नीमच, है ना, यहाँ पे भी पाए जाते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कहाँ कहाँ पाए जा रहे हैं ये। एक तो आप पश्चिमी मध्य प्रदेश लिख लीजिए, पश्चिमी मध्य प्रदेश, पश्चिमी मध्य प्रदेश मतलब अलीराजपुर, झाबुआ, धार, है ना। इसके अलावा मध्य भारत का पठार है जो ऊपर है ना, ऊपर कौन कौन से जिले आएंगे, मुरैना, श्योपुर, राजगढ़ वगैरह, है ना, मुरैना, श्योपुर, यहाँ पर पाए जाते हैं शुष्क पर्णपाती वन, ठीक है। यहाँ पे वर्षा कम होती है इसलिए कटीले वृक्ष पाए जाते हैं। कौन कौन से, जैसे खैर, बबूल, ठीक है, इस प्रकार के करौंदा, पलास, इस टाइप के बल पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तीनों वन हो गए, बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं। आप वर्षा वगैरह याद रख लीजिए, कितनी वर्षा होती है, कितनी वर्षा चाहिए इन वनों को, कौन कौन से वृक्ष हैं, ठीक है। ये तो बिल्कुल अलग ही है शुष्क पर्णपाती, और इनमें काफ़ी कॉमन चीज़ें, बस ये इसमें वर्षा कम होती है, इसमें वर्षा ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा लेकिन यही पाए जाते हैं, है ना। आगे चलते हैं हम दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम देख लेते हैं प्रजाति के आधार पर, है ना, प्रजाति के आधार पर, प्रजाति के आधार पर मुख्यतः मैंने आपको बता दिया तीन प्रकार के हैं, है ना, साल, सागौन और मिश्रित, ठीक है। सबसे पहले हम देख लेते हैं साल, सबसे पहले हम सागौन देख लेते हैं, ठीक है। सागौन सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, सागौन, ठीक है। इसको मैंने पहले लिखना था तो बाद में लिख दिया, ठीक है। सागौन देख लेते हैं सबसे पहले। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सागौन प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। सागौन आपको पता होगा फर्नीचर में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ना, इसके अलावा दरवाजे वगैरह बनाने में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बहुत ही महंगा होता है, ठीक है। तो सागौन जो वन होते हैं ये हमारे मध्य प्रदेश के लगभग सत्तर दशमलव आठ परसेंट क्षेत्रफल में पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा यदि हम बात करें वृक्ष की तो सागौन प्रकार के वृक्ष या फिर प्रजाति ही हमारे यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। अब ये कहाँ कहाँ पाई जाती है, ठीक है, तो ये पाए जाते हैं जबलपुर, होशंगाबाद, ठीक है, इसके अलावा सागर, खंडवा, पूरे मध्य प्रदेश में लगभग पाए जाते हैं, धार, सिवनी, ठीक है, लगभग पूरे मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा होशंगाबाद की एक बोरी घाटी है दोस्तों, है ना, बोरी घाटी, बोरी घाटी, होशंगाबाद की बोरी घाटी सागौन के लिए बहुत ही फेमस है। क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा सघनता में, ठीक है, होशंगाबाद में है बोरी घाटी, सुना होगा आपने, ठीक है। होशंगाबाद की जो बोरी घाटी है वो सागौन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा सघनता में जो सागौन के वृक्ष हैं वो पाए जाते हैं, ठीक है, इसलिए ये फेमस है। तो आपको याद रखना जो सागौन वृक्ष होते हैं सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, इसकी प्रजाति सबसे ज़्यादा पाई जाती है सत्तर दशमलव आठ परसेंट, ठीक है। तो ये सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो ये परसेंटेज आपको याद रखना है, और ये भी याद रखना है कि सागौन सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जिले उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये बोरी घाटी आपको याद रखना है होशंगाबाद की है, ठीक है। तो ये हो गया सागौन। इसके अलावा हम बात करते हैं साल, है ना। इसके अलावा सागौन मैंने आपको बता दी किस लिए यूज़ होता है, फर्नीचर बनाने में बहुत अच्छी लकड़ी होती है इसकी, ठीक है, पानी का कोई फ़र्क इसमें पड़ता नहीं। इसके अलावा दरवाजे वगैरह बनाने में इसका यूज़ होता है ना। <clears throat> दूसरी है साल, साल, ठीक है, तो ये मध्य प्रदेश के लगभग दोस्तों सोलह दशमलव पाँच चार परसेंट भाग पे पाई जाती है ना। साल के जो वृक्ष है फिर ये प्रजाति होती है सोलह दशमलव पाँच चार परसेंट में ये वृक्ष पाए जाते हैं हमारे यहाँ, ठीक है। इसका यूज़ किस लिए होता है? Railway sleeper, railway sleeper बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो railway स्लीपर बनाए जाते हैं उसमें जो लकड़ी का प्रयोग किया जाता है वो किसका प्रयोग किया जाता है, तो साल का प्रयोग किया जाता है, ये आपको याद रखना है railway स्लीपर बनाने में, ठीक है। तो साल में मुख्यतः आपको ये दो पॉइंट याद रखना है, railway स्लीपर बनाने में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा सोलह दशमलव पाँच चार परसेंट एरिया में कवर करता है। और जिले भी यही सब हो जाएंगे, मंडला, बालाघाट, होशंगाबाद, है ना, उमरिया, ये सारे जिले हो जाएंगे, ठीक है। तीसरा हो जाएगा मिश्रित, तो जितने भी अदर प्रजाति हैं, अदर पेड़ हो, हो गए वो उसके अंतर्गत आएंगे, जैसे बबूल, महुआ, आम, नीम, है ना, ये सारे जाएंगे, बबूल, महुआ, आम, नीम और भी जो अन्य पेड़ है वो मिश्रित प्रकार के प्रजाति में आ जाएंगे। मुख्यतः इसको प्रजाति के बताने का आधार था कि साल के वृक्ष और सागौन के वृक्ष जो हैं हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा सागौन पाया जाता है और सेकंड नंबर पर साल पाया जाता है, और काफ़ी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण वृक्ष ये हैं, ठीक है। तो इनके संबंध में ये एक एक दो दो पॉइंट जो मैंने बताया ये आपको याद रख लेना है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों प्रजाति। इसके अलावा प्रदेश प्रादेशिक आधार पर बस ये आप तीन पॉइंट याद रख लीजिए, विंध्य कैमूर श्रेणी, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी और मुरैना शिवपुरी पठार श्रेणी। इसमें और आपको कुछ नहीं पढ़ना, बस तीन टाइप का भी आप पूछ लिया गया तो आपको याद होना चाहिए ये तीन होते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये मन, जो मध्य प्रदेश के वन है इसका वर्गीकरण आज हमने पढ़ लिया, ठीक है। इससे बाहर लगभग सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर कवर कर दी हैं। इसके बाद हम यहाँ जो मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क हैं, ठीक है, सेंचुरी हैं, या फिर हम बोलें टाइगर रिजर्व वगैरह, ये सारी हम डिटेल में चर्चा करेंगे एक एक कर करके, ठीक है। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट भी हैं जो मध्य प्रदेश के वनों से संबंधित जो कुछ नियम लाए गए, ठीक है, वन नीति वगैरह हैं, ठीक है, कुछ इसके संबंध में जो संस्थाएं हैं वनों के संबंध में, ये एक लेक्चर में हम सारे फैक्ट के रूप में कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। यदि आपको आज का लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इसके अलावा हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें।